चलिए भाई, तो पिछले सेशन में हम लोगों ने इनपुट आउटपुट कंसेप्ट को पूरा समझ लिया और कैसे कैसे वो काम करता है वो भी समझ लिया। अब इनपुट आउटपुट के जस्ट बाद का जो कहानी है वो है हमारा Networking, है ना। Networking आपको बताया जाएगा, Networking क्या होती है, कैसे वर्क करता है, क्या इसकी कहानी है, है ना। ठीक है। और इनपुट आउटपुट जो बंदा पढ़ रखा है, जिसको रीड और राइट करने आता है, बस उसको यही पता होना चाहिए कि आउटपुट स्ट्रीम से राइट होता है, इनपुट स्ट्रीम से रीड होता है, तो फिर वो Networking को इजीली समझ सकता है और उस पर काम कर सकता है। ठीक है, तो Networking होती क्या है? हम्म, व्हाट इज Networking बताएंगे आप लोग? Networking से क्या समझते हैं?
Communicate करना सर।
Communicate करना, वो केवल communicate करना थोड़ी ना होता है। Networking का प्रॉपर अपना एक डेफिनेशन होता है कि Networking से क्या-क्या होता है और कैसे होता है, क्या उसकी कहानी होती है, उसका प्रॉपर एक डेफिनेशन होता है। समझ रहे हो? केवल communicate करना नहीं होता है। कहते हैं Networking is a process of connecting more than one resources या more than one node together in order to share the resources and in order to share the data. Networking कहता है <clears throat> कि एक से ज़्यादा नेटवर्क को, सॉरी, एक से ज़्यादा रिसोर्सेज को Java Networking, ठीक है ना, तो <clears throat> एक से ज़्यादा रिसोर्सेज को, एक से ज़्यादा डेटा को एक किसी मीडियम के थ्रू कनेक्ट करके, कनेक्ट करने के प्रोसेस को Networking बोला जाता है। ये Networking का कंसेप्ट होता है। This is Networking. ठीक है, जैसे मान लो कि ये पीसी है, फिर अगला पीसी है, ऐसे बहुत सारे पीसीज को एक दूसरे से कनेक्ट करना है ना, is called Networking. तो Networking is a process of connecting more than one node together.
ठीक है, सिंपल सा मतलब है नेटवर्किंग का जो सबसे बेस्ट एग्जांपल है वो है internet. Internet is the best example of networking. Network की अलग अलग कैटेगरी होती है ना, आप लोगों ने सुना भी होगा। एक होता है local area network, LAN, metropolitan area network, MAN, है ना, and wide area network that is WAN. And WAN is nothing but a what, internet. तो क्वेश्चन है कि भाई नेटवर्किंग में हम क्या करते हैं? नेटवर्किंग में हम एक से ज़्यादा कंप्यूटर को, एक से ज़्यादा नोड को एक दूसरे से कनेक्ट कर देते हैं। ठीक है, एक, एक से ज़्यादा नोड को एक दूसरे से कनेक्ट कर देते हैं। जैसे ये एक नोड है, <clears throat> नोड मतलब मशीन, पीसीज, ये एक पीसी है, दूसरा अलग पीसीज है, ठीक है, फिर ऐसे बहुत सारे पीसीज हैं। अब किसी मीडियम से हम इसको क्या कर देंगे, कनेक्ट। तो क्यों कर देंगे भाई, क्यों हम नेटवर्किंग करते हैं? क्वेश्चन है कि हम नेटवर्क इस्टेब्लिश क्यों करते हैं? एक से ज़्यादा पीसीज को, एक से ज़्यादा नोड को, नेटवर्किंग में इसको नोड बोला जाता है, एक से ज़्यादा नोड को हम एक दूसरे से कनेक्ट करते हैं। क्यों भाई, बताएँगे आप लोग? हमारे पास एक से ज़्यादा ऐसे बहुत सारे नोड हैं, एक दूसरे से हम कनेक्ट करेंगे, इसको इससे कनेक्ट कर देंगे, इसको कनेक्ट कर देंगे, हैं? बोलोगे आप लोग, नहीं बोलोगे? हम नेटवर्क क्यों बनाते हैं?
सर डेटा शेयर करने के लिए।
डेटा शेयरिंग करने के लिए, बिल्कुल सही बात है। इंटरनेट आज क्यों यूज कर रहे हो? डेटा शेयरिंग के लिए। <clears throat> और
Sir to share data and resources. जैसे मान लीजिए अब एक प्रिंटर है किसी ऑफिस में, तो अगर वो एक ही सिस्टम से कनेक्ट रहेगा तो उसे मतलब हर एक सिस्टम के लिए अलग प्रिंटर चाहिए होगा, जो मतलब कॉस्ट हाई हो जाएगी इससे, मतलब कॉस्ट एफिशिएंट होता है।
वेरी गुड। तो एक, एक, एक ऑफिस के अंदर एक सिस्टम है, उसको हमने लगा दिया, सॉरी एक प्रिंटर है उसको हमने लगा दिया और कई लोग उस पर काम कर रहे हैं। तो आप देखते हो भी होगे कि अगर आपका ऑफिस है या आपका कोई कॉलेज वगैरह है जहाँ पे प्रिंटर लगाया गया है, वो प्रिंटर है ना, कहीं से भी कंट्रोल पी मारते हो तो प्रिंट यहीं से आ जाता है। तो अगर नेटवर्किंग के थ्रू इस रिसोर्स को, इस हार्डवेयर को है ना, हर सिस्टम से कनेक्ट ना कर दिया जाए, कनेक्ट ना करा जाए, तो भैया हर केबिन में, जैसे मान लो कि ये मैनेजर का केबिन है, ये, ये एचआर का केबिन है, ये, अ, कोई क्लाइंट का केबिन है, ये किसी और का केबिन है, तो सबके केबिन में अलग-अलग से प्रिंटर लगाना पड़ेगा। और प्रिंटिंग का काम तो ऐसा है नहीं कि जो लगातार हो रहा है, कंटिन्यूअस हो रहा है, ठीक है, कि वहाँ फोटो कॉपी का आपने शॉप खोल रखा है या प्रिंटिंग का शॉप खोल रखा है जहाँ पे आप लगातार प्रिंटिंग दे-, दोगे, नहीं ना। वहाँ तो प्रिंटिंग एक बार में एक को करना है ना, एक कर लिया फिर ये आपका रिसोर्स खाली रहता है। रिसोर्स का मतलब प्रिंटर। तो इस प्रिंटर को हम यूटिलाइज करने के लिए रिसोर्स को शेयर करते हैं। और how we can share the resource with the help of networking. So network is the process of connecting more than one node together in order to share the resources and in order to share the data. ये इसका डेफिनेशन है। तो Networking इसलिए हम करते हैं ताकि भैया रिसोर्स शेयर हो पाए। रिसोर्स मतलब केवल केवल आपका प्रिंटर ही नहीं, कोई भी इनपुट आउटपुट रिसोर्स, कोई भी इनपुट आउटपुट रिसोर्स हो सकता है। आपका स्पीकर हो सकता है, प्रिंटर हो सकता है, प्लॉटर हो सकता है, स्कैनर हो सकता है, ठीक है ना। और जिस तरह से रिसोर्स शेयर होता है ऐसे डेटा भी शेयर हो जाता है। एक मशीन से डेटा दूसरे मशीन में, दूसरे मशीन से डेटा पहले मशीन में। आजकल ये सब जो चैटिंग वैटिंग होती है ऑनलाइन, ये सब क्या है, Networking का खेल है। आज हम आपसे बात कर पा रहे हैं, मैं आपको पढ़ा पा रहा हूँ, तो ये किस चीज़ का खेल है, Networking का खेल है। Networking नहीं होता, नेटवर्क नहीं होता तो हम एक दूसरे से कनेक्ट नहीं हो पाते और हम डेटा शेयर नहीं कर पाते। जो मैं आपको यहाँ पढ़ा रहा हूँ आपको अपने घर पे बैठे इस लॉकडाउन में मिल जा रहा है, कितनी अच्छी बात है। This is an example of networking. अब मैं आपसे बता रहा था भैया Networking हमारे पास तीन टाइप का होता है। नेटवर्क तीन टाइप का होता है, लैन होता है, मैन होता है, वैन होता है। लैन का मतलब होता है local area network. Local area network जो होता है, लैन होता है, ये एक एक बिल्डिंग तक लिमिटेड होता है, एक ऑफिस तक लिमिटेड होता है। जैसे एक ऑफिस में कई फ्लोर हैं, बहुत सारे मतलब वहाँ पे बिल्डिंग है, वहीं तक ये लिमिटेड होगा। एक बिल्डिंग या क्लस्टर ऑफ बिल्डिंग तक ही लिमिटेड होता है। और जो मैन होता है ये बेसिकली एक कह सकते हो शहर तक लिमिटेड होता है। लेकिन जो वैन होता है इसका स्कोप ज़्यादा होता है। और इसका जो बेस्ट एग्जाम्पल है आपका क्या है, इसका बेस्ट एग्जाम्पल है आपका इंटरनेट। अब इंटरनेट तो उसका कोई स्कोप नहीं है ना। इंटरनेट के थ्रू तो हमसे नेपाल में बैठा, क्या नाम है, बिहार में बैठा भी आदमी यहाँ से पढ़ ले रहा है। That is WAN, wide area network. तो ये तो आप लोगों ने पढ़ा होगा। बोलिए भाई।
सर ये टोपोलॉजी भी बोल सकते हैं।
Yes sir.
यस सर, पढ़ा है।
ठीक है, लेकिन मैं आपको बताऊं, हाँ टोपोलॉजी वगैरह के नाम से पढ़ा होगा। तो आप सोच रहे होगे सर ये अचानक ही जावा में क्यों इसका यूज हो गया और जावा में क्यों पढ़ा रहे हो या, है ना। तो ये इस ये बहुत बड़ा पॉइंट है। हाँ सर Networking होती है, जानते हैं, जिसमें हम एक से ज़्यादा कंप्यूटर को एक, एक साथ कनेक्ट कर देते हैं और नोड को एक दूसरे से कनेक्ट कर देते हैं ताकि वहाँ डेटा शेयरिंग हो सके, रिसोर्स शेयरिंग हो सके, इंफॉर्मेशन शेयर हो सके। ठीक है, बट सर जावा में क्यों, यहाँ हम कौन सा हार्डवेयर इंजीनियरिंग का कोर्स करने जा रहे हैं।
तो देखिए, एक नेटवर्क को इस्टेब्लिश करने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है आपको पता है? एक नेटवर्क को इस्टेब्लिश करने के लिए पता है आप लोगों को किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है? हाँ जी, आवाज़ आ रही है?
जी सर, आ रही है।
एक नेटवर्क को इस्टेब्लिश करने के लिए,
यस सर, यस सर आ रही है।
एक मिनट, एक नेटवर्क को इस्टेब्लिश करने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ सकती है या पड़ती है, कौन कौन सी चीज़ें, कुछ पता है इसके बारे में? हम्म,
सर राउट राउटर हो गया, केबल, लैन केबल हो गई, सिस्टम हो गया।
सिस्टम मेरा थोड़ा बंद हो रहा है ना बार बार, अभी मैं इसको देख लेता हूँ, एक मिनट।